नमस्कार दोस्तों मैं हूं नीरा जरापकी अपनी कख्षम में स्वागत है इस वीडियो में हम लोग युनिवर्सिटी के पूछे हुए कुश्चन्स डिसकस करेंगे इसकी जो सीरीज चल लए हमने युनिट वन्ड के लिए अलग से सेपरेट किया हुआ है तो इसमें हम जैसा कि हम सभी जानते हैं कि युनिवर्सिटी ने जितने थे बीटेक फिस्टियर के कोर्स में वह उसी से लेवस के अकॉर्डिंग बचे हुए जो दो टॉपिक है नोडल अनाल्सिस और लूप अनाल्सिस उसी से रिलेटेटेट ही कोश्चन्स जो है मैं आपको फिस्ट य के टों में आपको करेंट फाइंड करना है अब करेंट करना है किसकी मदद से तो नोडल की मदद से तो नोडल में हमें पता है कि स्टेप्स जो है वो पता है कि वो क्या होते है तो नोडल का आप नहीं देखा है तो उसका भी मैं जो है डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट द तो देखें उसके बाद यह numerical करेंगे तो आपको ज्यादा आसानी रहेगी तो देखे नुमेरिकल में क्या कहा गया है अभी हमको यहां नोडल लगाना है और नोडल लगाना है तो हम यहां सबसे पहले नोड असाइन करते हैं तो नोड हम किसको असाइन करेंगे नोड हम उसको कहते हैं जहां पर कम से कम दो या दो से ज्यादा ब्रांचे आपस में जुड़ने हों तो आप देखो तो यह वाली पूरी लाइन है वो एक ही ब्रांचे यहां पर आपको दिख रहा होगा कि एक दो और इधर से तीन आकर जुड़ा है लेकिन यह भी यहीं आकर जुड़ा है क्योंकि इनके बीच में कोई element नहीं है तो हम चाहें तो इसको ए नोड मालने या यहां पर भी लिख सकते हैं आप जहां जाहें लिख सकते हो ए नोड यह हो गया पर नीचे ऐसे दूसर नोड हो जाएगा आपका बी तो यह हो गया आपका बी नोड अब इन दो देंगे तो ए है तो क्या लिख दिया जाएगा अब अगला काम हमारा क्या है अगला काम है हमारा सभी ब्रांच में करेंट एजूम करना रेंडम ली जो भी आपको लगता है ठीक है तो आप यहां पर माल लेंगे i1 यहां पर हम माल लेते हैं i2 यहां पर हम माल लेते हैं i3 यहां पर हम मान लेते हैं I4 तो इस तरीके सामने एजूम कर लिया है अब एके करके सभी नोट पर केसे लगाया जाता है रेफरेंस को छोड़ के तो रेफरेंस को छोड़ देने पर एक ही नोट बच जाता है आपका वह क्या है आपका ए तो और यह ध्यान रखेगा यह current आप जिस भी direction में मानना चाहें हमना इधर माना है आप उल्टा मानेंगे तब रिजल्ट से माइगा उसमें कोई फार्क नहीं पड़ेगा तो देखे हम यहां पर लिखेंगे apply KCL at node A और A पर जब KCL apply करोगे तो क्या होती है equation incoming current बराबर outgoing current तो incoming देखिए I1 आपका incoming है तो I1 I2 भी आपका incoming है तो इसलिए plus I2 I3 भी देखिए इसी node की तरफ ही जा रही है यह और यह point दोनों same है उसमें कोई difference नहीं है तो क्या हो जाएगा plus I3 is equal to यह है आपकी बाहर की तरफ जा रही है तो यह क्या हो जाएगा I4 अब इन सभी equations को जो है जो value है current की उनको इन I1 की बात करें तो I1 कहां से start हो रहा है बी नोट से तो बी का voltage कितना है जीरो है तो हम लिखेंगे यहां पे 0 फिर minus से plus की तरफ जा रहा है तो plus 90 फिर आगे जाएंगे तो A पे खतम हो जा रहा है तो minus VA upon resistance कितना है 20 plus I2 देखे तो वह भी बिल्कुल इसी branch की तरह है यहां पर भी तो कितना हो जाएगा 0 plus 60 minus VA upon 12 plus I3 देखे कितनी value है यहां पर current source ही लगा और जब भी current source लगा होता है तो उस branch में उतनी current flow करती है जितना कि वो current source है और आप देखे तो हमने जो माना है और जो यहां दिया है वो दोनों same direction में है तो इसलिए value कितनी हो जाएगी plus 2 अगर opposite ह होता है तो minus के साथ लिखते, equal to, अब I4 लिखना है, I4 कहां से सुरू हो रहा है, इस point से, इस point का मतलब यह भी तो हमारा A ही है, तो क्या हो जाएगा, VA, फिर आगे जा रहा है, कहां पे end हो रहा है, इस point पर end हो रहा है, यह भी क्या है, B और B का voltage कितना है, 0, तो लिखेंगा minus 0 upon, कितना जाएगा, divided by resistance, that is 8, तो यह हमारा क्या हो गया, expression हो गया, अब इसको solve करेंगे, और LCM लेंगे, और VA की value हमको यहां पे मिल जाएगे, अगर मान लिजे, आप LCM लेने में कठीना ही हो रही है, तो कोई दिकत नहीं, आप इसको cross multiply, इनको आपस में multiply कर लिजे, तो क 12 minus 12 VA plus 60 into 20 minus 20 VA plus, अब यहां पर तो कुछ भी नहीं है, यहां 1 था, तो कितना हो जाएगा, 2 into 20 into 12 is equal to VA upon 8, इस तरीके से हमको पूरा expression जो है, वो मिल जाएगा, अब इसको हम पिर से आगे solve करेंगे, तो देखे, solve करने पर हमें क्या मिलेगा, तो देखे, यह 90 नहीं बारा किया, यह value आगई, 12 VA और यहां पर 6 दूना बारा, तो 1200 आजाएगा, minus 20 VA plus, इसको multiply करके आगे, आपका, 480 divided by 240 is equal to VA upon 8, अब यहां पर हम चाहें तो इसको cancel कर सकते हैं, तो यह कितना हो जाएगा, 30 times, cancel out हो जाएगा, फिर cross multiply करेंगे, तो हमें equation जो भी VA का term है, उसको अलग कर लेंगे, और जो constant है, उनको एक तरफ ले आएगे, तो देखे, हमें क्या मिल जाएगा, expression, तो देखे, हमने क्या किया है, इसमें आपका सभी constants को आपस में जोड दिया है, और constants को जोड देने के बाद, जो है, यहाँ पर जो VA का term है, उनको हम इस तरफ ले आए हैं, और लाने के बाद, हमको यहाँ मिल गया, 60 यह आजाएगा, और यहाँ से आपका 32 आगा, तो हो गया 62, इसको solve करेंगे आप, तो आगे कितना मिल जाएगा, हमको VA की value यहाँ से मिल जाएगी, 44.51 वोल्ट, इस हमें VA मिल जाएगा, और एक बार VA मिल गया, फिर हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था, current in 8 ohm resistance, तो 8 ohm में कौन सी current है, I4 और I4 की value कितना है, VA upon 8 है, तो हम यहाँ पर बड़े आराम से आप क्या कर सकते हैं, लिखेंगे, current in 8 ohm resistance, that is I4, that is equal to VA by 8, और VA की value है आपका, 44. 44.51 divided by 8, और यह current है, तो current की unit क्या होगी, ampere, इसको अब solve कर लेंगे, और आपको value जो है, 5.5637 ampere, इस तरीके से बहुत से बहुत सिंपल और यह question भी university exam में आपका जना, odd semester में पूछा हुआ question है, 21 का, तो यह बहुत simple है, बहुत असान-असान questions पूछे जाते हैं, 10 number का question पू आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर वीडियो पसंद आई है, तो अपने दोस्तों के साथ share करें, और अगर चैनल पर नहीं है, तो इस तरह के वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर लें, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,